अमेरिका ने साउथ कोरिया और जापान की सुरक्षा के लिए उत्तर कोरिया पर सैन्ने कारवाई करने की धंकी दी तो अब नौर्थ कोरिया ने इस धंकी का जवाब अपने अंदाज में दिया है अमेरिका के धमकी देने के कुछ घंटों बाद ही उत्तर कोरिया ने अपने पूर्वी समुद्री तट की और कम दूरी की एक बैलिस्टिक मिसाइल दागी दक्षन कोरियाई सेना के मुताबिक ये मिसाइल पूर्वी तटी इलाके वोंसान से दागी गई जो कोरियाई प्रयोदीप और जापान के बीच जागी दक्षन कोरिया के जोईन्ट चीफ और श्टाफ ने कहा कि उत्तर कोरियाई मिसाइल अधिक्तम 47 किलोमीटर की उचाई पर 240 किलोमीटर की दूरी तकुड़ी उन्होंने कहा कि मिसाइल दागना कोरियाई प्रयोदीप की शान्ती और सुरक्षा को नुकसान पहुचाने और भढ़काने वाली कारवाई है दक्षन कोरिया, अमेरिका और जापान की सेनाओं ने इसके दिंदा करते हुए कहा कि ये कदम शेत्री स्थिर्था के सामने खत्रा पैदा करता है अमेरिका की धमकी के बाद उत्तर कोरिया के विदेश मंतरी शो सो नुक का बयान भी सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि अमेरिका अपने सहयोगियों को जितनी ज्यादा मदद की पेशकर्ष करेगा और वे कोरियाई प्रयवदीप में जितनी अधिक उकसावे वाली सैन्ने गत्विदियां संचालित करेंगे उत्तर कोरिया की जवाबी कारवाई उतनी ही कड़ी होगी उत्तर कोरिया के इस मिसाइल लॉंच के बाद अमेरिका और उसके बीच तनाव और बढ़ गया है की दी तो उत्तर कोरिया ने तुरंत जवाब देकर अपने इरादे साफ कर दिये ऐसे में उत्तर कोरिया के मिसाइल लॉंच के बाद अब अमेरिका उसके खिलाब कोई सक्ट एक्शन ले सकता है इस वीडियो पर आपकी क्या पुद्किरिया है कॉमें सेक्शन में हमें जरूर बताईएगा साथ ही ऐसे और वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूटूब चैनल आज तक देवहार है चुनाओ का गहराई से सोचिएगा जिन्दाबाद जिन्दाबाद के शोर से बचिएगा करेंगे चुनाओ के हर छोटे बड़े पहलू पर बात देखिए दिन और रात क्या कहता है गुजराद सिर्फ आस तर डिजिटल पर सोचल मीडिया पर लिखिए हैस्टेग क्या कहता है गुजराद और देखिए हमारे ये शो